देखो, अगर स्टॉक मार्केट में पैसा कमाना है तो आपको सही रिस्क मैनेजमेंट और अपना Stoploss लगाना आना चाहिए। और आज मैं आपको दो ऐसे तरीके बताऊंगा जिसकी मदद से आप ट्रेडिंग के अंदर Stoploss लगा सकते हो। और ये देखो ऊपर नीचे जहाँ पे आप अपने मर्जी से एडजस्टमेंट करना चाहते हो वो भी कर सकते हो। तो गाइस, मार्केट में आपको जो भी Stoploss लगाना हो उसके कुछ तरीके होते हैं जिन तरीकों के बारे में हम बात करेंगे। देखो, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि हमारी ट्रेड क्या है और हमें क्या पोजीशंस बनानी चाहिए। देखो, आज के दिन मैंने ऑप्शन सेलिंग कर रखी है। आप ऑप्शन बाइंग करो या सेलिंग करो, आपको जो ऑप्शंस के अंदर Stoploss लगाना होता है वो आपकी रिस्क के ऊपर लगाना होता है। जैसे कि आप पर डे कितनी रिस्क लेना चाहते हो और उस रिस्क के ऊपर आप एक दिन में कितनी ट्रेड लोगे और उस ट्रेड के अकॉर्डिंग आप वहाँ पे अपना जो Stoploss है वो डिसाइड करते हो। ऐसा नहीं कि आपने जो ट्रेड लिए लॉसेस चल रहा है तो चलने दो, ठीक है मार्केट अब रिवर्स कर जाएगा, अब वो हो जाएगा, अब प्रॉफिट में आ जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो मैं आपको इस ट्रेड में अपना एक लॉजिक बताता हूँ कि ऑप्शन सेलिंग के अंदर मेरा जो रिस्क है, निफ्टी के अंदर मैं ट्रेड करता हूँ तो 25 पॉइंट का मैं Stoploss रखता हूँ, जो कि लगभग छह सौ पच्चीस रुपये के आसपास बनता है। छह सौ पच्चीस रुपये से ज़्यादा मैं ऑप्शन सेलिंग के अंदर रिस्क लेता ही नहीं हूँ। यानी मैं जैसे ही ट्रेड ली अपनी और अपना एक Stoploss लगा देता हूँ, क्योंकि कभी भी मार्केट रिवर्स हो जाए, कुछ भी सिचुएशन हो जाए, ऑप्शन सेलिंग के अंदर जो रिस्क होती है अनलिमिटेड रहती है। अगर आपने गलती कर दी है, Stoploss नहीं लगाया, हो सकता है कुछ टाइम इधर उधर हो गया है, तो मार्केट एक बड़ा मोमेंटम करेगा। जैसे कि हाल ही में सेंसेक्स में हुआ था, सेंसेक्स में जो 900 पॉइंट का मोमेंटम हुआ था, ऐसे मोमेंटम में आपने कुछ कमाया नहीं कमाया, सारा पैसा एक दिन में चला जाता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी ज़रूरी है। आप कहीं पे भी कुछ भी ट्रेड करो, Stoploss आपको पहले डिसाइड कर लेना है। तो मैं आपको अपनी एक ट्रेड बताता हूँ लॉजिक की, भाई आज के दिन मैंने जो ट्रेड की है वो है निफ्टी फिफ्टी के अंदर, ठीक है, जिसमें कि मैंने यहाँ पे चौबीस हज़ार छह सौ पचास का जो कॉल ऑप्शन है उसको बेचा है, ठीक है। कॉल ऑप्शन को बेचने का मतलब होता है कि हम जो भी पॉइंट सिलेक्ट कर रहे हैं, जो स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट कर रहे हैं, उससे मार्केट नीचे रहेगा तो हमें बेनिफिट होगा। चाहे एक पॉइंट भी रहता हो तो भी हमें टाइम डीके का यहाँ पे बेनिफिट मिलता है, ठीक है। तो मार्केट कहाँ पे था, लगभग चौबीस हज़ार छह सौ साठ के आसपास दो बार टच हुआ आज के दिन और यहीं से वापस चला गया नीचे, ठीक है। आप देख सकते हो बार बार इस जगह से सेलिंग आ रही थी। तो लगभग इस जगह पे मेरी पोजीशन बनी थी और उसके बाद मैंने अपना एक Stoploss लगाया और भाई आराम से बैठ गए। तो Stoploss लगाने के लिए देखो आपको Dhan App में क्या करना है, सिंपल सी, अगर आपको कोई भी Stoploss लगाना है, पहले मैं ऑर्डर कैंसिल कर लेता हूँ क्योंकि मैंने Target और Stoploss दोनों लगा रखे हैं, ठीक है। तो एक बार ये ऑर्डर हम कैंसिल कर लेते हैं, ओके।
ये भी कैंसिल कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों मैं अपनी पोजीशन पे क्लिक करता हूँ। अब देखो आपको StopLoss लगाना है, तो ये है हमारी ऑप्शन सेलिंग की पोजीशन जिसके ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। चाहे आप ऑप्शन बाइंग करते हो, सेलिंग करते हो, आपको अपनी पोजीशन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पे ऐड StopLoss लिखा हुआ आ रहा है। वैसे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, मैं तो भूल ही गया आपको कहना। और उसी के साथ आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो Dhan App में, क्योंकि पाँच से दस मिनट में आपका डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा। और सबसे पहले गाइस आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे ऐड ए StopLoss पे क्लिक करना है। जैसे StopLoss पे आते हो आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। पहला है देखो कोई बंदा StopLoss लगाना चाहता है वो, दूसरा बंदा जो trailing stop loss भी लगाना चाहता हो, तीसरा है देखो Target. इन तीनों में से आपको जो पसंद है वो लगा सकते हो। trailing stop loss क्या होता है, जैसे जैसे आपकी ट्रेड प्रॉफिट में आती है आपका StopLoss ऑटोमेटिक नीचे सरकता जाता है। तो अगर मार्केट अचानक मोमेंटम कर देता है तो आपने ये जो छोटा छोटा प्रॉफिट है ये आपके पास रह जाएगा। ओके, तो यहाँ पे आप देखिए कि जो मैंने पहला StopLoss लगाया, मेरी जो बाइंग हुई थी लगभग नाइन्टी फोर रुपीज़ के आसपास ये ऑप्शन को मैंने सेल किया है, है ना। तो चौरानवे के अंदर हम 94 में ऐड कर लेंगे 25, तो आ जाता है हमारा एक सौ अट्ठारह रुपये। तो जो मेरा पहला StopLoss था वो एक सौ अट्ठारह था। उसके बाद देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ट्रिगर प्राइस आपको कम रखनी होती है, तो 118 और 117 ट्रिगर प्राइस और लिमिट प्राइस में क्या अंतर है। कभी-कभी मार्केट को ऑर्डर नहीं मिल पाता है अगर हम एक ही प्राइस डाल दे तो। तो यहाँ पे मार्केट के पास एक रेंज रहती है, उसी रेंज के बीच में हमारा कोई भी ऑर्डर मैच होता है तो हम टाइम से एग्जिट कर पाते हैं। तो ट्रिगर प्राइस आपको लिमिट प्राइस से कम रखनी होगी। ये आप जैसे ही लगा लेते हो उसके बाद देखो आपको बाई पे क्लिक करना है। तो अब मैं जैसे ही बाई पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे ऑर्डर्स में जाऊँगा, यहाँ पे देखो मेरा StopLoss आपको शो हो रहा है। ठीक है, वापस मैं पोजीशन पे भी आपको बता दूँ, जैसे ही मैं अपनी पोजीशन पे क्लिक करता हूँ यहाँ पे आपको StopLoss दिखाई दे रहा होगा। ये रहा हमारा StopLoss ऑर्डर। अगर Target लगाना चाहते हो तो वापस देखो यहाँ पे अभी भी लिखा हुआ आ रहा है ऐड टू StopLoss करो। अब आपको ये trailing stop loss का भी ऑप्शन आ रहा है, तो आप यहाँ पे trailing stop loss भी लगाना चाहो तो लगा सकते हो, मॉडिफाई करना चाहो तो कर सकते हो। तो पहला है तरीका वो ये रहा जो मैंने आपको बताया। अब दूसरा जो तरीका बता रहा हूँ जो कि एडजस्टमेंट का है और उससे काफ़ी ज़बरदस्त चीज़ होती है, उसे कहते हैं drag and drop order. Drag and drop order काफ़ी तगड़ा फीचर है जिससे कि आप ऑप्शन के चार्ट पे ही Target StopLoss दोनों लगा सकते हो और उन दोनों के माध्यम से आप जहां पे आपकी मर्जी हो ऊपर करो नीचे करो, ट्रेलिंग करना है कुछ भी कर सकते हो।
ठीक है। तो अभी इस ऑर्डर को मैं आपको बताऊं तो मैं ऑप्शन पे क्लिक करूंगा और ट्रेड ट्रेडिंग व्यू का यहाँ पे चार्ट पे क्लिक करेंगे हम, चार्ट ओपन हो जाएगा। अभी ये Dhan App के अंदर है तो हम पूरा चार्ट ओपन कर लेते हैं यहाँ पे। ओके, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। अभी आप देख सकते हो जो Stoploss हमने अभी लगाया है वो Stoploss हमें चार्ट पे भी दिखाई देगा, ठीक है। तो ये रहा देखो, अब ये Stoploss है जो कि हमें चार्ट पे दिखाई दे रहा है। तो आप इसको यहाँ से पकड़ो और इसको नीचे लेके आ जाओ जहाँ पे आप ट्रेल करना चाहते हो या आपका Stoploss लगाना चाहते हो, ये भी कर सकते हो। या फिर मैं आपको इसको एक बार कैंसिल कर देता हूँ और फिर आपको वापस मैं बताता हूँ अच्छे से। तो देखो अब ड्रैग एंड ड्रॉप ऑर्डर काम कैसे करता है। ड्रैग एंड ड्रॉप का मतलब होता है जब मर्जी हो ऊपर नीचे कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, देखो एक सौ अठारह रुपये जो पहले था, यहाँ पे हमें प्राइस देखनी है भाई ये रहा। अब इसके पास में देखो आप प्लस का आइकन दिख रहा होगा, इसी प्लस के आइकन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करते हो आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिल जाएगा बाई सेल, और बाई के नीचे एक और नया ऑर्डर है जो भी आपका Stoploss बता रहा है एक सौ सत्रह पॉइंट अस्सी और लिमिट प्राइस भी बता रहा है, ठीक है। तो इन दोनों में से आप कोई भी प्राइस यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब मैंने जैसे ये सिलेक्ट किया है, ये मेरा जो Stoploss है एक सौ सत्रह रुपये पे लग चुका है, ठीक है। तो अब मैं देखो जब भी मेरे को कुछ प्रॉफिट होता है तो अपने को क्या होता है, Stoploss को ट्रेल करना चाहिए, ठीक है। क्योंकि हम यहाँ पे ऑलरेडी मैंने 625 की रिस्क ली थी, ठीक है। अब भी हम सात सौ रुपये के आसपास प्रॉफिट में हैं, तो हम इसे ट्रेल करके कहाँ ले आएंगे, हमारी बाइंग प्राइस के आसपास। तो यहाँ से अगर ये रिवर्स भी कर जाता है तो हमें जो लॉस होगा वो हमारा प्रॉफिट ही होगा, यानी अपना खुद का कुछ नहीं जाने वाला है। तो जब भी हमारी ट्रेड प्रॉफिट में जाती है हमें उसको एडजस्ट करना ज़रूरी है। तो यहाँ पे इसको ड्रॉप करना है हमें, तो यहाँ से उठाया, ड्रैग का मतलब उठाना, और नीचे लेके आ जाओ भाई साहब ये, ठीक है, ये करके दिखाओ, फिर ये ओके। तो हम थोड़ा नाइन्टी टू रुपीज़ के आसपास लेके आते हैं, चलो नाइन्टी वन नाइन्टी कर लेते हैं, ओके। तो नब्बे रुपये पे हम इसको लेके आ गए। अब आप सोचो कि भाई इसके पीछे ये क्या है, ठीक है, एक मिनट, मॉडिफाई नहीं हुआ है, ओके, ये ये इसको टोको, ओके, अभी ये मॉडिफाई हुआ है। तो देखो इन दोनों में एक तो लिमिट प्राइस है, एक ट्रिगर प्राइस है। तो इन दोनों को क्या है कि पहले आपको जो लिमिट प्राइस होगी उसको लाना होगा, फिर ट्रिगर प्राइस को लाना होगा। तो लिमिट प्राइस से ट्रिगर प्राइस कम होनी चाहिए, तो ये आप देख लीजिए। तो ये करके दिखाया, फिर दूसरे को उठाया, फिर दूसरे को भी वापस लेके आ जाओ। तो ये इस प्रकार से आप दोनों को अपने हिसाब से ऊपर नीचे ला सकते हो। ठीक है, बस इससे ज़्यादा इसमें कुछ करना नहीं है। आपको जहाँ पे ऊपर नीचे करना हो ऊपर नीचे कर लो। देखो मैं और भी नीचे लेके आ गया। ये मेरा अपने हिसाब से जहाँ पे ट्रेल करना चाहूँ ना वैसे मैं इसको ट्रेल कर सकता हूँ और इसे हम trailing stop loss, drag and drop order के माध्यम से ले सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। अब भाई बात आती है देखो Target की कि भाई Target कैसे लगाना है। Target लगाने के लिए आपका जो भी एक डिसाइडेड Target हो कि भाई मेरे को इतना पैसा चाहिए, ठीक है भाई आओ यहाँ पे हम मान लो फिफ्टी पचास रुपये पे रख लेते हैं। ठीक है, तो मैं पचास रुपये पे प्लस वाला आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक करूँगा। यहाँ पे देखो बाई लिख रखा है, बाई निफ्टी अठारह जुलाई, यही कॉल ऑप्शन पचास रुपये की लिमिट प्राइस। ठीक है, तो हमने इसको सेल कर रखा है तो हमें ख़रीदना होगा, तो मैं यहाँ पे बाई पे क्लिक करता हूँ और ये हमारा कैंसिल क्यों हुआ है, अगेन यहाँ पे हम देखते हैं बाई पचपन, तो आई थिंक इसमें कुछ इश्यू है जिसकी वजह से ये कैंसिल हो रहा है, तो हम इसको सही कर लेते हैं। दो मिनट क्या हो रहा है चलिए देखते हैं। तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि हमें अपना Target जो लगाना है, तो मैं आपको बताता हूँ प्रॉब्लम क्या चल रही है। अगर आप देखते हो तो हमें यहाँ पे प्लस वाला आइकन पे क्लिक करना है। जैसे ही हम सिलेक्ट करते हैं अपना Target, हमें यहाँ पे जो ऑर्डर है इस ऑर्डर को इंट्राडे में नहीं रखना है, नॉर्मल में करना है। तो जो पोजीशन आपकी होगी, जैसे कि अगर आपने ऑप्शन बाइंग कर रखी है तो अगर वो इंट्राडे में है तो आप इंट्राडे सिलेक्ट कर सकते हो, उसमें Target लग जाएगा। मैंने ऑप्शन सेलिंग कर रखी है और ये मेरी पोजीशन है वो नॉर्मल ऑर्डर यानी डिलीवरी के अंदर है, तो मैं यहाँ पे नॉर्मल सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद देखो बाय पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मेरा Target लग जाएगा। ये देखो ये हमारा Target भी लग चुका है, एक ही चार्ट में हमारा Stoploss भी लग चुका है। और इस प्रकार से आप किसी भी ऑप्शन के कॉन्ट्रैक्ट को या फिर ऑप्शन सेलिंग हो उसमें Target Stoploss लगा सकते हो। ठीक है, जैसे जैसे प्रॉफिट होता जाएगा आपको ट्रेल करना है और आप Target को देखो जरूरत नहीं होती है, मेन तो Stoploss ज़रूरी होता है सबसे ज़्यादा। तो आई होप ये सारी चीज़ें आप समझ चुके होंगे। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। Dhan App में डीमैट अकाउंट का लिंक है वो कमेंट बॉक्स में, जहाँ से आप फ्री ऑफ कॉस्ट अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो और इन सभी फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हो। मिलते हैं हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में।